हरिजन शब्द का इतिहास बहुत पुराना है। प्राचीन काल में दक्षिण भारत में एक परंपरा थी। शादी विवाह के उपरांत पति पत्नी मंदिर में जाकर वहां संतानों प्राप्ति की कामना करते थे। समय संयोग से उनकी मनोकामना पूर्ण हो जाती थी, परंतु यदि संतान के रूप में कन्या प्राप्त होती थी तो वे उसे देवताओं के आगे भेंट रूप में चढ़ाकर वहां के पंडितों, पुजारियों के दे देते थे। मंदिर देवालों में देवताओं की पत्थर की मूर्ति के आगे भेंट रूप में चढ़ाई गई बालाएं जब जवान या बड़ी हो जाती थीं तब वहाँ के पंडित पुजारी और प्रबंधक लोगों की निगाहें पड़ती थी। उनके मन गंदे होने लगते थे, वे वे कामुक हो उठते थे, तो फिर वे उन यौवनाओं को अपनी काम वासना का शिकार बना बैठते थे। ऐसी स्थिति में वे बेचारी ये युवतियाँ गर्भवती हो जाती थीं। तब मंदिर के पंडित पुजारी के सामने यह समस्या खड़ी होती थी कि उन युवतियों द्वारा उत्पन्न उन संतानों के पिता कैसे बताए जाएं। यदि वे उन्हें अपने से उत्पन्न बत-, होना बताएं तो ऐसा करने से कुलीनता और पापों का बवंडर हो जाएगा। इससे बचने के लिए उन बालाओं को मंदिर की मूर्तियों के साथ फेरे लगवाकर उनका विवाह करने का नाटक कर देते थे और उन्हें यह कहते थे कि अब तुम्हारे पति ये देवता हरि ही हैं और तुमसे जो संतान प्राप्त हुई है वे देवता ने हरि द्वारा पैदा की गई हैं, इसलिए उनके पिता हरि हैं। इसका सीधा अर्थ यही हुआ कि इन संभ्रांताएं कहे जाने वाले दुराचारी कामुक द्वारा इन अबालिकाओं के साथ कुकर्म करने, पाप कर्म करने से जो संतान उत्पन्न हुई वे हरिजन नाम से पुकारे जाने लगे। इसलिए हरिजन शब्द पवित्र नहीं, वर्ण भेद और जाति भेद हिंदू धर्म की एक संस्था है। अतः वर्ण व्यवस्था फूंक मारकर उड़ाई नहीं जा सकती। मनुस्मृति में चतुर्थ वर्ण का विधान है, उसी को बढ़ाने के लिए सारे हिंदू शास्त्रों की रचना की गई है। उनके अनुसार शूद्रों का काम ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और लाला जैसे लोगों को सेवा करना है। इसका दूसरा पहलू भी देख लेते हैं। गांधी जी ने हरिजन शब्द का प्रयोग हिंदू समाज के उन समुदायों के लिए करना शुरू किया था जो सामाजिक रूप से बहिष्कृत माने जाते थे, अर्थात दलित थे। उनके साथ ऊंची जाति के लोग अछूत का व्यवहार करते थे, अर्थात उन्हें अछूता समझा जाता था। सामाजिक पुनर्निर्माण और उनके साथ भेदभाव को समाप्त करने के लिए गांधी जी ने उन्हें यह नाम दिया था और बाद में इन्हें हरिजन नाम से जाना जाने लगा था और उन्होंने हरिजन नाम की एक पत्रिका भी प्रकाशित की थी जो तीन भाषा में थी। इन सामाजिक बुराइयों के लिए वे नियमित लेख लिखते थे। लेकिन जब हरिजन शब्द को प्रतिबंधित कर दिया गया है, हरिजन शब्द के स्थान पर अब अनुसूचित जाति का इस्तेमाल करना अनिवार्य कर दिया गया है। हरिजन शब्द पाकिस्तान के दलितों के लिए भी प्रयोग होता था, जिन्हें हरि कहा जाता था और जो मिट्टी के झोपड़े में निवास करते थे। गांधी जी का उद्देश्य तो बहुत अच्छा था, लेकिन उनके साथ देने वाले लोग बहुत कम थे और हरिजन शब्द अछूतों को एक अभिश्राप के रूप में मिला, जिसका उपयोग उन्हें सिर्फ नीचा दिखाने के लिए इस्तेमाल किया जाने लगा। दुख की बात तो यह है कि कुछ अनुसूचित जाति के लोग खुद को हरिजन बताते हैं। ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो कमेंट करें आगे आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, और चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। धन्यवाद।